तो आज हम लोग पढ़ेंगे excercise 8.4। तो सबसे पहले 8.4 के कितने पार्ट होते हैं ना, ये जान लेते हैं। तो 8.4 या फिर किसी भी चैप्टर में किसी भी एक्सरसाइज का तीन पार्ट होते हैं। कितने पार्ट होते हैं? तीन। पहला introduction, दूसरा एग्जाम्पल और तीसरा एक्सरसाइज यानी कि प्रश्नावली। ठीक है, तो जैसे कि हमने बात किया यहाँ पे, है ना, किसी भी एक्सरसाइज का, है ना, एक्सरसाइज, ठीक है ना, एक्सरसाइज की बात कर लेते हैं। तो एक्सरसाइज का, किसी भी एक्सरसाइज का तीन पार्ट होते हैं। ये कौन कौन से पार्ट होते हैं ये देख लेते हैं। ठीक है, पहला होता है introduction. क्या होता है? introduction. Introduction का मतलब होता है परिचय। ठीक है, और दूसरा एग्जाम्पल, एग्जाम्पल, ठीक है, एग्जाम्पल मतलब उदाहरण, आई बात समझ। उसके बाद आती है एक्सरसाइज, यानी कि एक्सरसाइज, एक्सरसाइज यानी कि प्रश्नावली। ठीक है, प्रश्नावली, ठीक है ना। एक्सरसाइज मैंने पूरा इसलिए नहीं लिखा क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है। ठीक है, तो हम लोग इस मतलब कि ये हम लोग क्या है ना, तीन पार्ट में कवर करेंगे। फर्स्ट पार्ट बनेगा हमारा introduction का, सेकंड पार्ट बनेगा एग्जाम्पल का, और थर्ड पार्ट बनेगा एक्सरसाइज का। मैं इसलिए सोच रहा हूँ कि प्रश्नावली आपको पढ़ाने से पहले किसी से मान लीजिए कि सपोज एग्जाम्पल के तौर पे ये पर्सन जो है, ये एक व्यक्ति यहाँ पे है और ये व्यक्ति यहाँ पे है। तो अगर इस दोनों को अगर दोस्ती करना हो या किसी तरह का कोई बिजनेस करना हो या किसी तरह का कोई डील करना हो तो क्या करेंगे, ये इसके पास जाएंगे या फिर इसके पास ये आएंगे, ये बात तो होगा। उसके बाद एक दूसरे से ये इंट्रोड्यूस करेंगे कि भाई तुम कौन हो, क्या हो, है ना, कहाँ रहते हो, है ना, क्या करते हो, ये सारे चीज़ इंट्रोड्यूस करेंगे। इसके बाद जब introduction इन लोगों की कंप्लीट हो जाएगी, ऐसा थोड़ी कि गए और मान लीजिए कि गए और अपना काम शुरू कर दिए, भाई गए, भाई तुम ठीक हो, बहुत अच्छे लग रहे हो, स्मार्ट लग रहे हो, और हमारा चलो डील पक्की, ऐसा तो नहीं होता ना। तो डील पक्की करने के लिए सबसे पहले हम लोग एक दूसरे से इंट्रोड्यूस करते हैं, यानी कि परिचय, एक दूसरे से परिचय देते हैं और परिचय को लेते हैं। ठीक है, इसके बाद जब परिचय हमारी ख़त्म हो जाती है ना, तो हम ये देखते हैं कि ये पर्सन इस मेरा और मैं इसका, इसके काम करने के तरीका क्या है, इसका तजुर्बा क्या है, ये जो काम करता है क्या मेरे साथ कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा, या मैं इसके साथ कर पाऊँगा कि नहीं कर पाऊँगा, ये चीज़ हम लोग देख लेते हैं। यानी कि ये चीज़ देखना, यानी कि पहले इंट्रोड्यूस करना, हमारा introduction परिचय में आ जाएगा। दूसरा कि वो मेरे साथ एडजस्ट करेगा कि नहीं करेगा, कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा, ये हमारा जो है ना दूसरा पार्ट बनेगा। क्योंकि काम करने का तरीका हम देखेंगे कि वो एडजस्ट कर पाएगा मेरे साथ कि नहीं कर पाएगा, हम कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे। उसके बाद दूसरा जब हम कंप्लीट करेंगे तो तब अगर ये दोनों मेरे साथ मिलजुल रही है, मेरे दोनों के बारे में हम लोगों ने जान लिया, तो तीसरा एक्सरसाइज मतलब हमारा वर्क यानी कि हमारा जो डील है वो पक्की हो जाएगी और हमारा काम शुरू हो जाएगा।
ठीक है। तो इसी के साथ जो है ना, इसी के साथ तो हम लोग अपना इंट्रोड्यूस वीडियो को शुरू करते हैं, introduction को शुरू करते हैं। introduction हम किसका शुरू करेंगे देख लीजिएगा। हम लोग इस वीडियो में excercise 8.4 का introduction करेंगे। क्या करेंगे? excercise 8.4 का introduction करेंगे। एक्सरसाइज,
लगा के बनाना।
ठीक है ना। तो एक्सरसाइज हम लोग इसमें देख लेते हैं, इसमें क्या करना है। सबसे पहले इसमें कुछ सर्वसमिका है। सर्वसमिका मतलब क्या होता है देखिएगा, सर्वसमिका, सर्वसमिका का मतलब इंग्लिश होता है आइडेंटिटी ना, आइडेंटिटी, ठीक है। मतलब क्या है, अब आपको मैं बताऊंगी सर सर्वसमिका, आप कहिएगा कि सर सर्वसमिका, ये एग्जाम्पल मतलब कि introduction में हम लोग पढ़ेंगे सर्वसमिका। आप कहिएगा सर सर्वसमिका क्या है, जैसे कि आप बता रहे सर्वसमिका मैंने आज तक पढ़ा ही नहीं, तो मैं बता दूं आप पढ़ चुके हैं। देखिएगा कैसे, आपने पढ़ा होगा कि a plus B का होल स्क्वायर होता है a square plus 2ab plus b square, ठीक। या फिर ये भी आपने पढ़ा होगा, ठीक है, a minus B का whole square, a square minus 2ab plus का बी स्क्वायर। ये भी आपने पढ़ा होगा कि a square minus b square बराबर क्या होता है, a plus b into a minus b। ये भी एक तरह का क्या है, जो हमारे फार्मूला हम लोग कहते हैं, ये सूत्र है ना, तो एक इसका स्टैंडर्ड भाषा होता है ये सर्वसमिका। क्या होता है? सर्वसमिका, ठीक है। आई बात समझ में आपको। तो इसमें हम क्यों पढ़ा रहे हैं सर्वसमिका, क्योंकि ये तो हमारे ये जो सर्वसमिका है ना, ये बीजगणितीय, क्या है, बीजगणितीय है ना, बीजगणितीय, गणितीय, ठीक है, सॉरी गलती लिखा गया, बीजगणितीय, ठीक है ना, बीजगणितीय, बीजगणितीय ये सर्वसमिका है, ठीक है। ये जो भी हम लोग पढ़ रहे हैं ना, ये बीजगणितीय सर्वसमिका है। लेकिन अब हम लोग पढ़ रहे हैं ट्रिग्नोमेट्रिक, तो त्रिकोणमिति जो है, ट्रिगो है, इसमें भी कुछ सर्वसमिका है, 8.4 में कुछ सर्वसमिका है। जैसे कि आपने पढ़ा होगा कि sine square theta plus cos square theta बराबर 1, ठीक है ना। सेक स्क्वायर, सॉरी आप देखिए, sec square theta plus, sorry sec square theta minus minus tan square theta बराबर 1। आप तो देखे होंगे, मुझे पता है कि आप लोग पढ़ भी चुके होंगे। दूसरा चीज़ है कि cosec square theta minus cot square theta बराबर 1 होता है। बट ये इसमें हम लोग देखेंगे ये ठीक है, ये होता है हमने मान लिया, बट ये कैसे होता है और ये ऐसा क्यों होता है कि यहाँ पे प्लस होता है और यहाँ दोनों जगह माइनस होता है, इस बारे में हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। इसीलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि मैं आपसे इतना डीप नॉलेज देने जा रहा हूं ना कि कोई नहीं बताता अपने चैनल पे, या फिर कभी भी कोई अपने क्वेश्चन में नहीं बताता, लेकिन मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है ना। इसलिए मैं बोलूँगा कि आप वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा, आपको हर चीज़ समझ में आएगा। मेरा ये पूरा प्रयास है, ठीक है।
तो चलिए देखते हैं कि ये अगर मान लीजिए ये साइन कॉस के साथ ही क्यों गया, टेन सेक टेन के साथ ही क्यों गया और कॉसेक कॉट के साथ ही क्यों गया, किसी और के साथ भी तो जा सकता था। तो ये सर्वसमिका को प्रूफ करेंगे हम लोग introduction के वीडियो में। ये सर्वसमिका और भी कुछ एग्जाम्पल सर्वसमिका करेंगे और कुछ और भी सूत्र हैं, कुछ और भी फार्मूला है, यानी कि जितने भी 8.4 में जितने भी फार्मूला पढ़ना है उसको मैं बारीकी से एक एक चर के इतने टुकड़े टुकड़े करके समझाऊंगा ना कि आपके दिमाग में बैठ जाएगा, तो आप दोबारा है ना कि फिर नहीं भूल पाइएगा कभी। उसके बाद मैं एग्जाम्पल भी कर दूंगा तो और बेहतर हो जाएगा। उसके बाद तो एक्सरसाइज तो आपका हाथों का खेल हो जाएगा, इस तरह इस तरह उड़ा दीजिएगा, धुआं उड़ा दीजिएगा उसका, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि ये हमारी ये कैसे, मतलब ये वाली जो फार्मूला बनी तो कैसे बनी और प्लस ही क्यों आया, यहाँ पे माइनस भी आ सकती थी, यहाँ माइनस ही क्यों आया, प्लस भी आ सकती थी, ठीक है ना। तो ये चीज़ को हम लोग जानेंगे इस वीडियो में, तो बने रहिए और आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो इसी वाले फार्मूले जो है ना, ये वाले जो हम लोग लिखे हैं ना, इसी को कहते हैं त्रिकोण, है ना, त्रिकोण मितीय सर्वसमिका। बात समझ में आया? इसको कहते हैं सर्व त्रिकोणमितीय सर्वसमिका। मेरी राइटिंग थोड़ा सा देख लीजिएगा आप लोग, समझ जाइएगा, ठीक है ना। तो देखते हैं कैसे होती है और हम लोग इसको करते हैं, ठीक है। यही क्यों, मतलब कि मेरे कहने का मतलब ये है, ठीक है ना, कि ये सत्य है कि किसी ने कह दिया कि बाबू ये फॉर्मूला है, तो मैं आपको बता रहा हूँ किसी भी एक्सरसाइज का उठाइएगा, कहिएगा कि सर किसी भी एक्सरसाइज में तीन टॉपिक होते हैं। वो पहला होता है introduction, दूसरा क्या होता है एग्जाम्पल, फिर तीसरा होता है एक्सरसाइज, ठीक है, डायरेक्टली एक्सरसाइज नहीं। अब हम लोग देख लेते हैं कि आप लोगों को पता होगा, कि सपोज मान लीजिए ये हमने एक क्या बनाया है, एक त्रिभुज बनाया है, ठीक है। तो त्रिभुज को हम यहाँ पे ए बी और सी लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते? लिख सकते हैं ना। और ये हमारा बी जो है ना, ये क्या है, 90 डिग्री का है। जब 90 डिग्री का है तो ये क्या कौन सा त्रिभुज बनेगा, समकोण त्रिभुज बनेगा, समकोण त्रिभुज बनेगा, ठीक। और समकोण त्रिभुज में हमेशा पाइथागोरस थ्योरम पर यूज होता है, पाइथागोरस, ठीक है ना, पाइथागोरस प्रमेय यूज होता है। और पाइथागोरस प्रमेय क्या कहता है कि कर्ण स्क्वायर बराबर होता है लंब स्क्वायर प्लस में क्या होता है, लंब स्क्वायर प्लस में आधार स्क्वायर होता है। अब यहाँ पे देख लेते हैं कि आधार, यानी कि हम बात करें कर्ण को, तो कर्ण यहाँ पे हम लिख देना, तो कर्ण का मतलब होता है हाइपोटेनियस। हाइपोटेनियस का हम लोग शॉर्टकट में लिखते हैं एच, और लंब को कहते हैं यहाँ पे लंब को कहते हैं परपेंडिकुलर। परपेंडिकुलर का मतलब क्या होता है यहाँ पे पी, यानी कि लंब। और आधार का होता है, यानी कि यहाँ बात करें आधार का, तो आधार का इंग्लिश होता है बेस, और बेस को लिखते हैं हम लोग शॉर्ट फॉर्म में बी। इसीलिए हम लोग देखते होंगे एग्जाम में या फिर कहीं भी बता दिया जाता है बाबू कि एच स्क्वायर बराबर क्या होता है, पी स्क्वायर प्लस में B square, small B capital दोनों कोई बात नहीं है। इतनी बातें आपको समझ में आई, इतनी बातें समझ में आई, ठीक है। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि अब आप देखिए ये जब 8.4 में आप पहुँच चुके हैं तो आपको मुझे नहीं लग रहा है कि ये बताना पड़ेगा कि हमारा कर्ण कौन है और लंब कौन है और आधार कौन है, इतना तो आपको नॉलेज हो ही गया होगा। अगर चलिए ठीक है, अगर नहीं हुआ है ना तो मैंने इसके ऊपर बहुत सारे वीडियो बनाए हुए हैं, आप जाके उसको एक बार देख लीजिए, आपके हर डाउट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो चलते हैं यहाँ पे। अब देखिएगा यहाँ पे बड़ी सी भुजा है, ये सबसे बड़ी भुजा यहाँ पे कोण, यहाँ पे इसका सबसे बड़ी भुजा ये होगी। एक त्रिभुज के सबसे बड़ी भुजा, एक समकोण त्रिभुज के सबसे बड़ी भुजा होती है ना, वो क्या कहलाती है, कर्ण कहलाती है। क्या कहलाती है बाबू, कर्ण कहलाती है, ठीक है। अब ये लंब जो है ना, और ये लंब ये भी बन सकता है, लंब ये भी बन सकता है, ये डिपेंड करता है हमारे कर्ण के ऊपर, यानी कि थीटा के ऊपर। हम बात कर रहे हैं अगर कोण ए यानी कि साइन ए की बात कर रहे हैं ना, ए के सामने वाली भुजा क्या होगी, लंब हो जाएगी, यानी इस केस में क्या हो जाएगा, ये लंब हो जाएगा, इसके नीचे वाला क्या हो जाएगा, आधार हो जाएगा, ठीक है। कर्ण आप समझ गए, लंब समझ गए, आधार समझ गए, तो हम इसी वाली कोण को लेकर चलेंगे। कभी भी अभी एग्जाम में देखिए मैं कभी भी लिखूंगा तो लिखूंगा sine A cos A tan A cot A, यानी ए का ही चर्चा करेंगे क्योंकि हमने यहाँ से ए लिया है और ए के लिए लंब ये होगा, आधार ये होगा, ये होगा। अगर हमने सी लेता तो हमने को लिखना पड़ता है sine C, cos C, tan C, जो कुछ भी लिखता है सी लिखता, ठीक है। तो अब यहाँ पे आपने देखा कि अब एच यानी कि कर्ण कौन कौन है बाबू, यहाँ पे एच मैं लिख दे रहा हूँ शॉर्टकट में, यहाँ पे ब्रैकेट में एच लिख दिया, यहाँ पे बी लिख दिया है ना, यहाँ पे पी लिख दिया, ठीक है। अब हमारा देखिएगा कर्ण एच स्क्वायर कितनी है, ए और सी, यानी ये वाली भुजा यहाँ से यहाँ तक ए सी हुआ, तो ए सी का होल स्क्वायर हो जाएगा। अब यहाँ ठीक है, अब पी मतलब बी सी, बी सी का होल स्क्वायर, और आधार मतलब ए बी, तो ए बी का होल स्क्वायर। ये बात तो समझ में आई आपको, ठीक है। हम यहाँ पे अलग भी लिख दे रहे हैं कि कर्ण कितना होगा, कर्ण हमारा होगा ए बी ए सी, लंब कितना होगा, यहाँ पे कर्ण का मतलब यहाँ एच लिख दो, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, परपेंडिकुलर, यानी कि लंब क्या होगा हमारा, BC, और आधार यानी कि हमारा क्या हो जाएगा, बेस कितना हो जाएगा बाबू, AB। ये बातें समझ में आई। अब हम क्या करेंगे, फर्स्ट एक एक करके, फर्स्ट यानी कि एक स्टेप ये लेंगे, सेकंड में ये लेंगे, थर्ड में ये लेंगे, यानी बारी बारी से एक पहले AC फिर BC फिर AB, तीनों को बारी बारी से इस वाले नंबर को हम लोग क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। जितनी बार डिवाइड करेंगे उतने केस हमको देखने को मिलेगा। मैं मान लीजिए कि हमने देखा कि कभी होता है क्या है कि ये जो H square P square B square जो है, इस वाले नंबर को अगर मान लीजिए अगर हम आधार से कर्ण से डिवाइड कर रहे हैं तो क्या फ़ायदा है, अगर क्या मिल रहा है, और आधार से कर रहे हैं तो क्या मिल रहा है, लंब से कर रहे हैं तो क्या मिल रहा है, ये बारी बारी से हम लोग करके देख लेंगे, ठीक है। तो पहले सबसे पहले है ना हम लोग क्या करेंगे, कर्ण से यानी कि एच से सभी को डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो अगर सभी को हम यहाँ पे पहले इसको घेर दे रहे हैं, फिर हम अगला स्टेप यहाँ पे फर्स्ट स्टेप लिख लेंगे, ठीक है ना। हम इसको घेर लेते हैं, किसको डिवाइड करना है हमको, कर्ण से, एक कर्ण से किसको डिवाइड करना है, तो यहाँ पे लिख सकते हैं कर्ण से, है ना, इस समीकरण को भाग देने पे, समीकरण क्योंकि समीकरण है, समीकरण है ना को भाग देने पर, ठीक है, भाग देने पर। अब यहाँ पे हमारे कौन सा है, यानी AC, ठीक है, और क्या है यह BC, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है AB, ये भी बात समझ में आ रही है। इसको भी AC से डिवाइड कर दीजिए, इसको भी, यानी AC ये भी कर्ण है ना, तो कर्ण का स्क्वायर करेंगे ना, इसका भी स्क्वायर कर दो, इसका भी स्क्वायर कर दो, और इसका भी स्क्वायर कर दो। बात समझ में आई कि नहीं आई? अब देखना तुम लोग बाबू, अब देखना ये कर्ण का, अब देखना ये देखना क्या करना, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं क्या, AC बटा में AC का होल स्क्वायर, और इसको लिख सकते हैं क्या, BC बटा में AC का होल स्क्वायर, क्योंकि दोनों पे स्क्वायर है तो दोनों पे स्क्वायर तो हम चढ़ा रहे हैं ना, प्लस AB बटा में AC का होल स्क्वायर। कोई दिक्कत नहीं है ना। यहाँ पे देखिएगा AC क्या है हमारा, कर्ण है, AC क्या हमारा कर्ण है, यानी H बटा में H का होल स्क्वायर, और BC हमारा क्या है, लंब है, लंब है, लंब बटा में कर्ण का होल स्क्वायर। यहाँ पे AB हमारा क्या है, आधार है, यानी कि B है ना, B by H। इतनी बातें समझ में आई आपको, ठीक है, इतनी बातें समझ में आई, इतनी बातें आपको समझ में आई, समझ में आ गई है, चलिए ठीक है, कोई बात नहीं है। अब देखिएगा यहाँ पे अगर हम इसको h और h को काट दें तो क्या मिलेगा हमको, एक मिलेगा। अब यहाँ पे हम लिख सकते हैं क्या कि 1 का स्क्वायर, और यहाँ पे p by h किसका होता है, देखिए तो p by h का मतलब क्या होता है बाबू, साइन यहाँ पे देखना मैं लिख दे रहा हूँ, पी बाई एच का मतलब होता है P B P H H है ना, और बी, यानी कि मतलब क्या है, ये साइन का हो गया, ये कॉस का हो गया और ये टेन का हो गया। बाकी तो आप लोग लट दीजिएगा तो उससे कॉसेक और सेक सब निकल ही जाएगा, है ना। चलिए मैं इसको निकाल भी दे रहा हूँ। अगर इसका करें हम कॉसेक, कॉसेक का क्या होगा एच बाई पी, है ना, सेक का करें तो हो जाएगा एच बाई बी सेक, ठीक है। और यहाँ पे अगर कॉट की बात करें तो कॉट का क्या होता है बी बाई पी, ठीक। ये बातें समझ में आई आप लोग को। अब देखिएगा, यानी कि पी बाई एच का मतलब साइन थीटा साइन ए, ठीक है, क्योंकि हम ए की बात कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। अगर हम बी बाई एच की बात करें तो बी बाई एच किसका होता है, कॉस का होता है ना, कॉस का होता है। यहाँ पे देखिए तो कॉस का होता है, कॉस ए का होल स्क्वायर। अब हम आपको बता दें कि 1 का स्क्वायर करें तो 1 होगा, ये हो जाएगा साइन स्क्वायर ए प्लस हो जाएगा कॉस स्क्वायर, क्या हो जाएगा ये कॉस स्क्वायर ए, ठीक है। अब देखिएगा sine square A plus cos square equal to 1 आ गया कि नहीं आ गया। अब इसको अगर सीधा लिख दें यहाँ पे sine square a plus cos square A बराबर 1, ये वाले फॉर्मूला हमको मिल गया कि नहीं मिल गए, इसलिए हम लोग यहाँ पे क्या करते थे, प्लस किए हुए थे, ठीक है। अब देखते हैं कि अगर AC से भाग देने पर प्लस आया है तो BC से भाग देने पर क्या आता है, ठीक है। हम उसको बारी बारी से सबको डिवाइड करेंगे, फिर फॉर्मूला को क्लियर करेंगे आज की वीडियो में। फिर कल हम लोग नेक्स्ट एग्जाम्पल करेंगे और उसके बाद जो है एक्सरसाइज को काम करेंगे, ठीक है ना। तब तक आप इसको 2 बार 3 बार जितना बार हो सके देख लीजिएगा ताकि आपका कंसेप्ट क्लियर हो। अगर आपका कंसेप्ट क्लियर है तो आप मैथ को इस चुटकियों में इस तरह सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है। तो मेरा एक ही टारगेट है कि आपका कंसेप्ट क्लियर हो, ठीक है। चलिए अब इसको मैं मिटा रहा हूँ, ठीक है, इसी को मैं मिटा दे रहा हूँ यहीं से, बाकी सब हम लोग सेम रहेगा, ठीक है। चलिए एक चीज़ तो हम लोगों ने सॉल्व कर पाया। सेकेंड देखते हैं कि क्या करना होगा हम लोगों को। सेकेंड देख लेते हैं कि हम लोग को क्या करना। अगर हम BC से डिवाइड करते हैं सबको, क्या करते हैं BC से स्क्वायर, ठीक है। <clears throat> उसके बाद सब में BC कर दो, सब में BC कर दो, ठीक है। अब देखना क्या है, यहाँ पे देखना क्या है कि 20, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं AC बटा में BC का होल स्क्वायर, ठीक है। दूसरा चीज़ क्या है, BC बटा में BC का होल स्क्वायर, यहाँ पे AB है ना, AB बटा में BC का होल स्क्वायर कर देंगे इसको। अब यहाँ पे देखना एक चीज़ है, सब मैं चाहूँ तो चेंज करूँ या फिर चाहूँ तो डायरेक्टली काट दूँ, कोई दिक्कत नहीं है, पे काट दो तो भी कोई दिक्कत नहीं है। AC मतलब क्या है, H है, और BC मतलब क्या है, P है, अब देखो BC और BC को काट दो, एक लिख दो डायरेक्टली, कोई दिक्कत नहीं है। AB क्या है बाबू, आधार है यानी B है, और BC क्या है, P है, है ना। अब देखो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। H by P, H by P, यहाँ देखिए H by P किसका है बाबू, कॉसेक ए या कॉसेक का, ठीक है। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कॉसेक ए का होल स्क्वायर, ठीक। चलिए यहाँ पे लिख देता हूँ, यहाँ पे स्क्वायर कर देते हैं क्योंकि ऊपर स्क्वायर है। चलो प्लस का 1 कर दो, 1 का स्क्वायर करोगे तो 1 आएगा, फिर हम 1 लिख देते हैं, कोई बात नहीं है। अब देखना क्या है, प्लस है तो प्लस लिख दे, B by P, B by P यहाँ देखिए तो किसका होता है, कॉट का होता है कि नहीं होता है, तो हम यहाँ पे लिख देंगे कॉट ए का होल स्क्वायर, ठीक है। अब इसको क्या करना है ना कि हम इसे लिख देंगे कॉसेक ए का, cosec A square, cosec square A है ना, अरे दो बार प्लस कर लिया मैंने यार, ठीक है, और 1 प्लस ना कॉट स्क्वायर ए, ठीक है। अब मैं एक काम कर सकता हूँ क्या कि यहाँ पे देख लो cosec square A my plus में इधर आके माइनस कर देगा, कॉट स्क्वायर ए है ना बराबर क्या हो जाएगा 1। तो देखो तो हमने को ने क्या फॉर्मूला सॉल्व कर दिया, सेकंड वाला फॉर्मूला सॉल्व कर दिया, cosec square A minus cot square A बराबर क्या होता है बाबू, 1 होता है। तो मैंने यही प्रूफ किया था ना। अब एक बच गया, एक बच गया तो हम इसको भी कर दे रहे हैं कि कैसे ये हो रहा है, कैसे इसको हम प्रूफ कर देना है, ठीक है ना। I hope कि आपको समझ में आ रही है। अगर मैं आपके लिए देखिए इतनी गर्मी में आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ, है ना, तो अगर आपको पसंद आ रही है, आपको लग रही है कि कुछ नॉलेज आपको मिल रही है, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर चैनल पर नए हैं तो क्या कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए, ताकि हमें क्या होता है ना कि आप लोग सब्सक्राइब या लाइक करते हैं तो मेरा मनोबल और बढ़ता है। गर्मी ठंडी बरसात कुछ भी हो, मैं उसमें वीडियो बनाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने लिखा कि अब ये वैल्यू क्लियर हो गया तो सबको ए बी से डिवाइड कर दो, है ना। चलो ए बी से सबको डिवाइड कर दो, ए बी से सबको डिवाइड कर दो, ठीक है ना। आई बात समझ में। अब इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ क्या, ए सी बटा में ए बी का होल स्क्वायर, और यहाँ पे बी सी बटा में ए बी का होल स्क्वायर, इसका यहाँ पे लिख सकता हूँ क्या, ए बी बटा में ए बी का होल स्क्वायर, ठीक है। आप लोग तो समझ ही गए होंगे कि ये आने वाला है, ठीक है, लेकिन फिर भी मैं करके दिखा दे रहा हूँ। तो ए बी ए सी का मतलब क्या होता है एच, और ए बी का मतलब होता है बी, ठीक है। और ये बी सी, बी सी का मतलब होता है पी, है ना, और ए बी का मतलब होता है पी, और ये दोनों कट जाएगा तो क्या हो जाएगा, 1 का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है ना। तो H by P, H by P देखिए तो कहाँ मिलता है हमारे पास, सेक स्क्वायर ए के पास मिलेगा, सेक स्क्वायर ए लिख रख सकते हैं ना, चलो बराबर है, देखोगे p by B यानी कि tan का होता है p by B, यहाँ पे क्लियर मैं लिख दे रहा हूँ, ठीक है ना, p by B। तो यहाँ पे मैंने लिखा, क्या लिखा, p by B का मतलब होता है tan, ठीक है, tan square ए प्लस में 1। अब इस काम करो, sec square A minus tan square A बराबर क्या हो गया 1, यानी ये वाला भी हमारा क्या हो गया, प्रूफ हो गया। तो मैं आप लोगों के लिए एक शॉर्टकट बनाया हूँ, मुझे लग रहा है कि बना देना चाहिए, आपको हेल्पफुल लगेगा तो यूज़ कीजिएगा, नहीं लगेगा तो मत कीजिएगा, ठीक है। मैंने लिखा S C S T C C, S T S C C C, S T S C का मतलब एस फॉर साइन है ना, C for cos, S for sec, T for tan, C for cosec और सी फॉर कॉट, ठीक है। तो यहाँ पे फर्स्ट वाले केस में याद रखिएगा कि प्लस होगा, बाद सब बाकी सब क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। एस सी क्या बोला मैंने, S C S T C C, S C S T C C, S C plus में रहेगा, बाकी सब क्या होंगे, माइनस में होंगे, ठीक है। I hope कि इतनी बातें आपको समझ में आया होगा। तो थोड़ा सा और फॉर्मूला जो सर्वसमिका यहाँ पे है ना, ये सर्वसमिका आपको समझ में आ गया होगा कि ये कहाँ से आया है, ठीक है। उसके बाद अब इसी से देखिए हम लोग कितने फॉर्मूला को बना लेते हैं, ठीक है ना। इसी से बहुत सारे फॉर्मूले निकलेंगे, इससे कम से कम जो है ना, अब मुझे लग रहा है कि कम से कम 20 या 15 या 20 फॉर्मूला निकलेंगे, जो आपको रटना नहीं है, बस समझ लेना है। अगर आप समझ जाइएगा अच्छे तरीके से, एक दो बार प्रैक्टिस कर लीजिएगा, तो 8.4 से जो है ना आप खेलना सीख लीजिएगा, आपको मैं खेलना सिखा भी दूंगा, ठीक है। चलिए, तो अब ये समझ में आया कि त्रिकोणमितीय सर्वसमिका जो यही है और भी है, है ना। तो पहले हम बारी बारी से लिख करके इसको सॉल्व कर लेते हैं। पहले हम लिखते हैं इस वाले को, ए को, ठीक है ना। क्या लिखा है, साइन स्क्वायर ए लिख, थीटा लिखा, चलो इधर लिख लो, sine square A plus cos square A बराबर 1, ठीक। अगर हम सिंपली अगर साइन स्क्वायर को निकालना चाहते हैं तो 1 माइनस क्या हो जाएगा, कॉस स्क्वायर ए हो जाएगा। अगर चाहते हैं कि हम साइन को क्या करें, साइन ए निकाल लें, तो इधर से क्या स्क्वायर हटेगा, इधर जाके क्या बन जाएगा, रूट बन जाएगा, तो 1 माइनस कॉस स्क्वायर ए बन जाएगा। चलिए एक तो हमने सॉल्व कर लिया। अब ये कर सकते हैं क्या, अब ये कर सकते हैं क्या कि अगर हम सिंपली अगर चाहें कॉस स्क्वायर ए को निकालना चाहें तो क्या करेंगे, ये प्लस में इधर रख लेंगे, हमने जिसको निकालना रहता है उसको हमेशा क्या करते हैं, बाएं साइड में रखते हैं, और बाकी को क्या करते हैं, बाकी को बाएं साइड में बहुत कि दाएं साइड में भेज देते हैं, ठीक है। तो कॉस स्क्वायर ए बराबर क्या होता है, 1 माइनस साइन स्क्वायर ए। अगर हम कॉस को सिर्फ निकालना चाहते हैं तो हो जाएगा 1 माइनस साइन स्क्वायर ए। इतनी बातें आपको समझ में आया। एक फॉर्मूला यहाँ पे आपको बन गया। दूसरी चीज़ यहाँ पे देख लीजिए आप, क्या लिखा है, सेक स्क्वायर ए minus tan square A बराबर 1। तो आप ऐसे लिख सकते हैं क्या, सेक स्क्वायर ए बराबर 1 प्लस टेन स्क्वायर ए, क्योंकि इधर माइनस में हो जाएगा प्लस बन जाएगा, ठीक है। अगर हम यहाँ पे लेना चाहते हैं sec A, तो यहाँ पे बन जाएगा 1 प्लस, है ना, 1 प्लस टेन स्क्वायर ए, यानी कि रूट चढ़ जाएगा, क्योंकि इधर से स्क्वायर हटेगा उधर रूट ही जाके चढ़ेगा। अब हम एक चीज़ और कर सकते हैं क्या, एक चीज़ और कर सकते हैं कि टेन को उधर भेज दें और 1 को इधर बुला लें। क्या कर लें, टेन को उधर बुला लें, भेज दें। चलिए यहाँ पे मैं उसको भी कर दे रहा हूँ, थोड़ा सा करके मैं दिखा करके उसके बाद क्वेश्चन को करूँगा, ठीक है। यानी कि sec square A minus tan square A, है ना, बराबर 1 लिखा है। तो अगर मान लीजिए हमको लिखना चाहिए सेक स्क्वायर ए बराबर 1 प्लस टेन स्क्वायर ए, अगर हम सिंपली टेन को निकालना चाहते हैं, जिसको निकालना चाहते हैं इसको यहीं रखने दीजिए, एज it is रहने दीजिए, ठीक है। जिसको नहीं निकालना चाहते उसको क्या करते हैं, उसको किसी और साइड में शिफ्ट कर देते हैं। तो देखिएगा सेक स्क्वायर ए माइनस 1 हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, टेन स्क्वायर ए बराबर होता है sec square A minus 1। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं क्या कि टेन स्क्वायर ए बराबर होता है वो सेक स्क्वायर ए माइनस 1, या फिर अगर हम सिंपल सी टेन को निकाल लें तो टेन ए को निकालें तो क्या हो जाएगा, देखिए तो सेक स्क्वायर ए माइनस का 1, ठीक है। बातें समझ में आई। तो यहाँ पे 5 यहाँ बन गया, 5 यहाँ बन गया और 5 यहाँ भी बनेगा, 5 यहाँ भी बनेगा, उसको भी मैं बना करके दिखा दे रहा हूँ आपको, है ना। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ क्या कीजिएगा, शेयर भी कर दीजिएगा, ताकि क्या है ना, अरे मेहनत करने का मतलब क्या होता है कि सारी जो मेरी मकसद है वो मेरी मकसद एक ही है कि सारे बच्चों तक जितने मैं हो सकता है मैं कर रहा हूँ, है ना। चलिए अगर हमें क्या निकालना हो, क्या निकालना होगा, वो सेक ए निकालना हो। अगर हमको निकालना, सॉरी कॉसेक ए, ठीक है। तो कॉसेक स्क्वायर ए बराबर क्या होता है, 1 प्लस कॉट स्क्वायर ए, ठीक। अगर हम यहाँ करें कॉसेक स्क्वायर कॉसेक ए, क्या कॉसेक ए बराबर under root 1 plus cot square A लिख सकते हैं क्या। तो वही चीज़ जो मैंने किया था, फिर अगर कॉट को इधर हम शिफ्ट कर दें तो 1 को हमको इधर शिफ्ट करना पड़ेगा, तो ये माइनस में हो जाएगा प्लस में होगा, ये प्लस में जाएगा माइनस करेगा। तो वहीं अगर हम निकालना चाहते हैं जैसे कॉट स्क्वायर ए बराबर क्या हो जाएगा, जैसे हमने यहाँ पे किया था, यहाँ पे किया था उसी तरह करेंगे, इस कॉट को इधर शिफ्ट करेंगे, 1 को इधर शिफ्ट करेंगे, तो कॉट स्क्वायर ए बराबर क्या हो जाएगा, कॉसेक स्क्वायर ए माइनस 1, ठीक। अगर हमको निकालना हो कॉट ए तो अंडर रूट निकाल देंगे cosec square A है ना, माइनस का 1। तो ये पांच चीज़ें हमें प्रूफ हो गया और आपको समझ में भी आ गया होगा। अब इस पर कुछ और फार्मूला है जो मैं आपको लिख रहा हूँ, बस उतना ही लिखूंगा जितना आपको 8.4 में ज़रूरत है, उससे ज़्यादा नहीं लिखूंगा। और ज़्यादा नहीं है, बस आपको समझ लेना है कि हाँ 3 मैंने निकाला था और 3 से ये 15 हो गया, तो मेरी क्या गलती है। अब देखेंगे यहाँ पे देखिएगा एक चीज़ और करेंगे, sine theta multiply cosec theta बराबर होता है 1। बहुत सारे बच्चे कहेंगे सर क्यों होता है, मैं इसको करके दिखा रहा हूँ। साइन थीटा बराबर होता है p by h multiply h cosec क्या क्या होता है h by P, तो एच से खत्म हो गया, क्या बच गया 1 ही हुआ था ना, इसीलिए, ठीक है। अब ये कहोगे कि p by H ही क्यों होता है, तो मैं इसका भी लिए भी ना आप लोग कमेंट कीजिएगा, तो मैं ये भी बताऊंगा कि p by H ही क्यों होता है और h by P क्यों नहीं होता है, ये इसका वैल्यू, ठीक है ना, ठीक है। तो चलिए <clears throat> अब यहाँ पे मैं एक चीज़ और कर रहा हूँ, साइन का कॉसेक का होता है और tan theta multiply cot theta, ठीक है ना, कॉट थीटा बराबर होता है 1, तो यहाँ पर होता है cos theta multiply sec theta बराबर 1, यानी थीटा भी लिख सकते हो, थीटा की जगह पे 1 2 3 4 कुछ भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब मैं एक चीज़ इसको और भी थोड़ा सा डीप करने जाऊँ इसको, तो क्या हो सकता है, अगर मान लो सपोज हमको साइन थीटा का वैल्यू निकालना है तो 1 इधर मल्टीप्लाई में कॉसेक है तो इधर हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, बताओ तो बाबू, कॉसेक थीटा ही लिख लो, कोई बात नहीं है। अगर मैं मान लो एक चीज़ और कर सकता हूँ कि अगर हमको सिर्फ कॉसेक निकालना हो कॉसेक थीटा, तो क्या करेंगे, 1 इधर मल्टीप्लाई में साइन है तो इधर आके साइन आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा, आ गया बात समझ में। उसी तरीके से इसका भी हम लोग कर लेंगे। अगर हमको क्या निकालना हो, टैन निकालना हो तो 1 बाई कॉट हो जाएगा, कॉट थीटा, ठीक है। चलिए अगर हमको क्या निकालना हो, कॉट निकालना हो तो ये हो जाएगा कॉट थीटा बराबर 1 बाई टैन थीटा, ठीक है। उसी तरह इसका निकालना हो तो क्या कर लेंगे हम लोग, कॉस थीटा बराबर होता है 1 बाई सेक थीटा, और सेक थीटा निकालना हो तो क्या हो जाएगा 1 बाई कॉस थीटा, ठीक है। ये बातें भी आपको समझ में आ गया है। चलिए एक थोड़ा सा और एग्जाम्पल बचा हुआ है, मैं उसको भी लिख दे रहा हूँ यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ, ठीक है ना, कि tan theta बराबर क्या होता है बाबू, साइन थीटा बटा में कॉस थीटा। अगर मान लो कि हमें लिखना हो tan square theta तो क्या लिखेंगे, साइन स्क्वायर थीटा बटा में कॉस स्क्वायर थीटा। उसी तरीके से अगर हमको लिखना हो कि क्या लिखना हो, कॉट थीटा, क्या निकालना हो कॉट थीटा, तो बराबर क्या होता है कॉस थीटा बटा में साइन थीटा। और वही निकलना हो कि कॉट स्क्वायर थीटा बराबर क्या होता है, कॉस स्क्वायर थीटा बटा में साइन स्क्वायर थीटा। बस आपको इतना ही फॉर्मूला को रट लेना है, समझ लेना है, 2 बार 3 बार 4 बार जितना बार हो सके इसको देख लीजिएगा, इस वीडियो को देखिएगा। I hope कि आपको बहुत अच्छा तरीके से समझा पाया हूँ और समझ में आपको आया होगा, है ना। तो फिर अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी।